नमस्कार, dechu channel पर आपका स्वागत है। बात करते हैं राजस्थान के मौसम के बारे में। अगले 24 घंटों से लगाकर एक सप्ताह के दौरान कैसा रहेगा मौसम? आज है 10 अगस्त 2026। तो प्रदेश में लगातार मानसून सक्रिय है और अगले एक सप्ताह तक लगातार सक्रिय रहेगा। आज 10 अगस्त है। अगले लगभग 10 दिनों के अंदर अंदर राज्य के कई भागों पर एक बार फिर से भारी बारिश तो कई इलाके जलमग्न होने की संभावना है, जो कि खासकर 15 अगस्त के बाद में ही ऐसी फिर से स्थिति बनेगी जो चार से लगाकर छः सात अगस्त के दौरान जो बारिश हुई थी, इसी हिसाब से एक बार फिर से बारिश बाढ़ वाली होने वाली है। तो सभी से निवेदन है कि सतर्कता रहें। यहाँ पर देखा जाए पंद्रह अगस्त तक लगभग सामान्य बारिश होगी, कहीं हल्की कहीं मध्यम तो कहीं कहीं तेज़ खंड दर्जे की बारिश होने की संभावना है। खासकर पंद्रह से लगाकर बाईस तेईस अगस्त के बीच में प्रभाव रहेगा। खासकर देखा जाए सोलह सत्रह अगस्त के दौरान हल्की तेज़ बारिश का दौर रहेगा, लेकिन उन्नीस बीस इक्कीस बाईस अगस्त के दौरान लगभग राजस्थान के संपूर्ण भागों पर मध्यम तेज तो कहीं कहीं भारी से लगाकर अत्यंत भारी बारिश तो एक दो जगह पर बहुत भारी बारिश होने की संभावना है। अगले चौबीस से छत्तीस घंटों की बात करें, जोधपुर संभाग के जिलों पर भी बारिश में बढ़ोतरी होने की संभावना है। यहाँ पर जैसलमेर, जोधपुर, बाड़मेर, पाली, जालोर, सिरोही, फलोदी, बालोतरा, सासुर क्षेत्रों के यहाँ पर भी बारिश होने की संभावना बन रही है। आज दोपहर से लगाकर देर रात्रि के बीच में जैसलमेर के पूरे इलाके हैं, उत्तर पूर्वी इलाके हैं, जो पोखरण हैं, रामदेवरा के आसपास के क्षेत्र हैं और कुछ बारू टेकरा के आसपास के भाग है। यहाँ पर देखा जाए तो कहीं कहीं चित्र हल्की सी लगाकर मध्यम बहुत सारे मध्यम दर्जे की बारिश होने की संभावना, लेकिन अगले 48 से बहत्तर घंटों के दौरान जैसलमेर के भागों पर भी काफ़ी मौसम में बदलाव आएगा। कहीं हल्की कहीं मध्यम तेज खंड दर्जे की बारिश होगी। ज़्यादातर क्षेत्रों में हल्की बारिश होगी। लंबे टाइम के लिए मौसम शुष्क रहेगा, लेकिन 15 से लगाकर 22-23 अगस्त के बीच में जैसलमेर के कई भागों पर जोरदार तो कहीं कहीं भारी बारिश फिर से दर्ज होगी। फलोदी जोधपुर की बात करें, यहाँ पर भी अगले चौबीस से छत्तीस घंटों के दौरान कहीं कहीं मेघ के साथ हल्की से लगाकर मध्यम दर्जे की बारिश होने की संभावना बन रही है। बाड़मेर, बालोतरा, जालोर, सिरोही के क्षेत्रों की यहाँ पर भी देखा जाए अगले छत्तीस घंटों के दौरान कहीं कहीं क्षेत्र हल्की से लगाकर मध्यम दर्जे की बारिश होने की संभावना है। और पाली के क्षेत्र हैं और पाली के खासकर पूर्वी इलाकों पर कहीं कहीं मध्यम से लगाकर एक दो जगहों पर मूसलाधार बारिश का दौर भी रहने की संभावना है। और कोटा उदयपुर संभाग की बात करें, यहाँ पर उदयपुर संभाग के जिलों पर अगले चौबीस घंटों के दौरान भी कहीं कहीं मध्यम से लगाकर तेज कर दर्जे की बारिश हो सकती है। जो डूंगरपुर के क्षेत्र हैं, बांसवाड़ा हैं, प्रतापगढ़ के आसपास के भागों पर और राजसमंद हैं और जो चित्तौड़ के क्षेत्र हैं, यहाँ पर भी अगले छत्तीस घंटों के दौरान कहीं हल्की तो कहीं मध्यम तो कहीं कहीं मूसलाधार बारिश का दौर रहेगा।
लेकिन 24 घंटों के बाद में यहाँ पर बारिश में बढ़ोतरी होगी। खासकर देखा जाए तो आज 10 अगस्त के 12-13 अगस्त के दौरान उदयपुर और कोटा संभाग के अनेक भागों पर मध्यम मूसलाधार बारिश का दौर रहेगा। और अजमेर संभाग की बात करें तो अजमेर संभाग के जिलों पर आज 10 अगस्त के दौरान भी कई भागों पर मूसलाधार बारिश का दौर रहेगा। खासकर नागौर, अजमेर और जो मालपुरा के आसपास के क्षेत्र हैं, टोंक हैं, केकड़ी के जो बीच अजमेर से लगाकर जो टोंक है, मालपुरा है, केकड़ी के आसपास के क्षेत्रों पर कई मध्यम तो कहीं कहीं मूसलाधार बारिश होने की संभावना है। एक दो जगहों पर भारी बारिश भी दर्ज होगी। अजमेर संभाग के जिलों पर लगभग अगले 24 से छत्तीस घंटों के दौरान जो नागौर के क्षेत्र हैं, नागौर के पूर्वी भाग हैं, अजमेर के इलाके हैं, मालपुरा हैं, केकड़ी के आसपास के क्षेत्र हैं, टोंक के इलाके हैं, इन क्षेत्रों पर आज 10 अगस्त हैं, 10, 11 और 12 अगस्त के दौरान या तीन दिनों के दौरान यहाँ पर भारी से लगाकर अत्यंत भारी बारिश दर्ज होने की संभावना है। जयपुर संभाग की बात करें तो जयपुर संभाग के जिलों पर भी आज चूरू, सीकर, झुंझुनू, डीग, जयपुर, दौसा, अलवर के कई भागों पर तेज बारिश तो कहीं कहीं मूसलाधार बारिश होने की संभावना है। अगले छत्तीस से अड़तालीस घंटों के दौरान जयपुर संभाग के जिलों पर बारिश में बढ़ोतरी होगी, लेकिन आज 10 अगस्त के दौरान भी जयपुर संभाग के जिलों पर बादल जमकर बसने की संभावना है। बीकानेर संभाग के जिलों पर भी बीते छत्तीस घंटों से लगातार रुक रुक करके हल्की सी लगाकर खंड दर्जे की बारिश हो रही है, तो कहीं कहीं बीच बीच में मौसम शुष्क भी बना हुआ है। लेकिन आने वाले सप्ताह में बीकानेर संभाग के जिलों को काफ़ी ज़ोरदार बारिश होने की संभावना है। लगभग बीकानेर संभाग के संपूर्ण भागों की बात करें तो यहाँ पर भी यहाँ खासकर सत्रह अगस्त से लगाकर तेईस चौबीस अगस्त के बीच में बीकानेर संभाग के जिलों पर भी बाढ़ वाली बारिश होने वाली है और कई इलाकों पर जल भराव जैसी समस्या बन सकती हैं और लगभग डेढ़ सौ से लगाकर दो सौ एम एम तक बारिश बीकानेर संभाग के जिलों पर रिकॉर्ड होने की संभावना है सोलह अगस्त से लगाकर बाईस तेईस अगस्त के बीच में। भरतपुर संभाग की बात करें, यहाँ पर भी बीते छब्बीस चौबीस घंटों के दौरान कहीं कहीं मेघ करने के साथ कहीं हल्की कहीं मध्यम से लगाकर मूसलाधार बारिश देखने को मिली है। लेकिन आज 10 अगस्त के दौरान भरतपुर संभाग के अनेक भागों पर चितराई हल्की तो कहीं कहीं मध्यम तेज खंड दर्जे की बारिश होने की संभावना है। लेकिन आने वाले सप्ताह में यानी दूसरे सप्ताह के आखिरी दिनों में भरतपुर संभाग के जिलों पर भी एक बार फिर से बाढ़ वाली स्थिति पैदा होने की संभावना है और कई जिला इलाके हैं जो जलमग्न भी हो सकते हैं। काफ़ी भारी बारिश दर्ज होने की संभावना है, खासकर सत्रह से लगाकर तेईस चौबीस अगस्त के बीच में भरतपुर संभाग के जिलों पर मध्यम भारी बारिश दर्ज होने की संभावना है। तो आप इसी channel पर पहली बार पधारें, channel को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा। जय हिंद, जय राजस्थान।